नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ग्राम विकास अधिकारी और कनिष्ठ सहायक की। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो पसंद आए तो अंत में लाइक भी कर सकते हैं। दोस्तों, कई बार लोग जो है सरकारी नौकरी को ग्रेड पे के अनुसार आंकते हैं, उनका आकलन करते हैं, परंतु दोस्तों हर जगह पर सिर्फ ग्रेड पे ही नहीं होता, उसके अलावा भी हमें बहुत सारी चीज़ें देखनी होती हैं, जैसे कि उस जॉब में प्रमोशन कैसे हैं और पर्टिकुलर उस पद का अधिकार क्षेत्र कैसा है। कई लोग होते हैं जिन्हें फील्ड में जाकर नौकरी करना पसंद होता है और कई लोगों को ऑफिस ड्यूटी ही पसंद होती है। तो मैं दोनों ही जॉब के बारे में आपको अच्छे से बताने वाला हूं ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए और आप तत्परता के साथ जो है अपनी तैयारी को जारी कर सकें। दोस्तों, दोनों ही ग्रेड पे, जैसे कि मैंने बताया, जिसके बारे में हम बात करेंगे, 2000 ग्रेड पे की नौकरी है, ठीक है। मगर हम बात करें ग्राम विकास अधिकारी की, तो दोस्तों इसका जो अधिकार क्षेत्र है वो कनिष्ठ सहायक से कहीं ज़्यादा है। अब मैं आपको एग्जाम्पल के जरिए ही बताता हूँ। दोस्तों, जैसे कि आपको पता होगी कि उत्तर प्रदेश में जो पंचायत व्यवस्था है वो तीन टीयर में है। जैसे कि पहला है दोस्तों जिला पंचायत, क्षेत्र पंचायत और ग्राम पंचायत, ठीक है। तो जो जिला पंचायत होती है दोस्तों, वहाँ पर जो एक तो हो गया चुनाव से जो भी प्रतिनिधि चुन के आता है, और उसका जो सचिव होता है वो होता है दोस्तों मुख्य विकास अधिकारी, या फिर उसे बोलते हैं पंचायती राज अधिकारी, ठीक है। और फिर बात करते हैं हम क्षेत्र पंचायत, यानी कि जो ब्लॉक स्तर की होती है, वहाँ पर आप सचिव के रूप में देखेंगे तो वो है दोस्तों VDO, यानी कि ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, जो कि पीसीएस से आता है। और उसके बाद दोस्तों है ग्राम पंचायत। ग्राम पंचायत में जो पंचायत का सचिव होता है वो होता है दोस्तों ग्राम विकास अधिकारी। तो गांव में आप देखेंगे कि ग्राम विकास अधिकारी ना बोलकर इन्हें सचिव साहब या सचिव साहब इस तरीके से ही लोग जानते हैं, जो कि गांव के लोग होते हैं, ठीक है। तो ये आप समझ सकते हैं कि आपको काम करना है ऐसे व्यक्ति के साथ मिलके जो कि जनता ने चुनकर भेजा है, यानी कि VDO जो काम करेंगे वो ग्राम प्रधान की हेल्प करेंगे, और जो भी स्कीम है जो कि उत्तर प्रदेश सरकार हो या फिर केंद्र सरकार की कोई योजना है, तो वो ज़मीनी स्तर तक पहुंचाना है उन्हें। इस वाली जॉब में दोस्तों ग्राम विकास अधिकारी में आपकी पब्लिक डीलिंग बहुत ज़्यादा रहेगी। और अगर आप ये सोचें कि आपको मंडे टू फाइव डे वाली जॉब चाहिए तो फिर ऐसा नहीं हो सकता इसमें। ये आपकी हेक्टिक जॉब भी होने वाली है, मगर हाँ इसमें आपको आनंद भी बहुत आएगा, जो कि लोग जो है लोगों की मदद करना चाहते हैं, क्योंकि एक तरीके से एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब है। ये मैंने आपको तीनों चीज़ें जो बताई, आपको पता होगा कोई बड़ा मंत्री भी होता है कैबिनेट स्तर का, तो उसके साथ एक सचिव होता है जो कि एक आईएएस अधिकारी होता है और ब्यूरोक्रेसी से ही निकल के आता है। ठीक है दोस्तों, तो उसी तरीके से ग्राम पंचायत में आप देखेंगे तो एक जो सरकारी कर्मचारी साथ में जुड़ा हुआ है प्रधान के साथ, वो है दोस्तों ग्राम विकास अधिकारी। अगर आप इसमें जॉब में जाएंगे तो जैसे कि मैंने आपको बताया दोस्तों कि इसमें फील्ड जॉब ज़्यादा रहेगी। इस जॉब से रिलेटेड एक मैंने कॉल रिकॉर्डिंग की थी, अगर आपने अभी तक नहीं देखी है, वो जो वर्किंग ग्राम विकास अधिकारी हैं उनकी रिकॉर्डिंग है, आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप सुन सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब मैं बात करूंगा कनिष्ठ सहायक की। दोस्तों आपको पता है कि कनिष्ठ सहायक की नौकरी भी जो है वो पाना इतना आसान नहीं है। 2000 ग्रेड पे की नौकरी है, हिंदी इंग्लिश टाइपिंग है इसके अंदर। मगर दोस्तों कनिष्ठ सहायक का जॉब प्रोफाइल कैसा होगा ये डिपेंड करेगा उसके डिपार्टमेंट पर कि कौन सा डिपार्टमेंट है, क्या पब्लिक डीलिंग वहाँ पर ज़्यादा है या फिर ऑफिस वर्क है। वैसे कनिष्ठ सहायक में बहुत कम ऐसे डिपार्टमेंट हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा आपको पब्लिक डीलिंग मिले। यहाँ पर आप देखेंगे जो निदेशालय वाले ऑफिस हैं दोस्तों, जिसमें भी कनिष्ठ सहायक होता है, जिनके हेडक्वार्टर लखनऊ में हो या फिर कानपुर में हो, तो यहाँ पर फाइव डे जॉब भी आपको मिल जाएगी। मगर VDO के अंदर आपको कभी भी फाइव डे वर्किंग वाली जॉब नहीं मिल सकती। मगर कनिष्ठ सहायक में आपके नंबर सही हैं और आपने प्रीफरेंस अगर सही दी है टॉप पे, तो आपको फाइव डे वर्किंग भी मिल जाएगी, जिससे आप चाहें तो आगे पीसीएस की तैयारी करनी हो या फिर आईएएस की तैयारी करनी हो तो आप वहाँ पर रहकर कर सकते हैं। ठीक है, रही बात प्रमोशन की, दोस्तों ग्राम विकास अधिकारी के प्रमोशन सब जगह एक ही होंगे, मगर यहाँ पर कनिष्ठ सहायक की बात करें तो ये डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट वेरी करेगा। मान लीजिए आप खाद्य एवं रसद विभाग में हैं तो वहाँ पर प्रमोशन अलग तरीके से होंगे, अगर आप आरटीओ डिपार्टमेंट में हैं तो वहाँ पर अलग तरीके से होंगे। तो जब भी कनिष्ठ सहायक का मिले आपको मतलब मौका मिले, क्योंकि अभी दोस्तों उसका रिजल्ट आना है और टाइपिंग भी होगी, तो उसमें आपको अपना डिपार्टमेंट बहुत ध्यान से चूज़ करना है। धीरे धीरे करके मैं आपको बाकी सभी डिपार्टमेंट के बारे में बताऊंगा। और दोस्तों हमारे चैनल पर ही एक कनिष्ठ सहायक जो कि वर्किंग है, उनका मैंने कॉल रिकॉर्डिंग की थी, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो उनका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, जो कि आपको वर्किंग प्रोफाइल बताएंगे कि किस तरीके से कनिष्ठ सहायक को कार्य करने पड़ते हैं। ये सारी जानकारी आपको मिल जाएगी और कैसे उन्होंने टाइपिंग क्लियर की थी। तो दोस्तों ये आपकी चॉइस पर डिपेंड करता है कि आप अगर फील्ड जॉब चाहें और एडमिनिस्ट्रेटिव पावर चाहें तो आप जा सकते हैं ग्राम विकास अधिकारी की ओर, और यदि आप आगे और अच्छी तैयारी करना चाहते हैं तो कनिष्ठ सहायक। ग्राम विकास अधिकारी बनने के बाद आगे की तैयारी कर पाना थोड़ा मुश्किल होगा, ये मेरी राय है।
और कनिष्ठ सहायक में इतनी कोई ज़्यादा आपकी मतलब हेक्टिक शेड्यूल नहीं होने वाला है जिससे कि आप आगे की तैयारी ना कर पाएँ। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो, जानकारी पसंद आई हो तो आप लाइक कर सकते हैं और कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ भी सकते हैं। जल्द मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।